Hello friends, अगर आप कम खर्ज में USA जाना चाहते हैं, यह पूरा वीडियो देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा पूरी कहानी क्या है देखिए friends, काफी सारे लोग USA जाना चाहते हैं, लेकिन उनके confusion बहुत हैं, risk ले नहीं सकते और वो किसी से लिखित में guarantee चाहते हैं USA जाने के हमारे पास जो यह कहले जिये main रास्ते हैं, वो क्या है ? अगर यह कहें, एक number के रास्ते हैं, वो है, आप tourist visa पर USA जा सकते हैं आप study visa पर USA जा सकते हैं, और अगर आप के पास कोई high skill है तो आप क्या कर सकते हैं ? आप USA जा सकते हैं वर्क visa पर लेकिन एक बड़ा ग्रूप ऐसा है जिसके पास ना कोई अच्छी स्किल है ना वो स्टडी वीजा पर बाहर जाना चाहते हैं और ना ही वो ट्यूरिस्ट वीजा लगवाना चाहते हैं वो जाते हैं दो नमबर के रास्तों से वो टीज सबसे हारम फूल है और सबसे महँगा भी है जो दो नमबर का रास्ता है वो सबसे महँगा है तो आप क्यों अपनाना चाहते हैं तो इससे अच्छा है अगर आपकी एज 25 के पलस है तो आपके पास जो बैस्ट उप्शन होता है वो है ट्यूरिस्ट वीजा का और अगर आपकी एज 20 से लेकर और 22 यहां तक की है और आपने 12 किया है या आपने ग्रेजवेशन किया है तो आपके पास स्टड़ी वीजा का बहुत अच्छा उप्शन होता है तो सबसे पैस्ट उप्शन आज जो इसकी में बात आपके साथ करने वाला हूँ वो है ट्यूरिस्ट वीजा ट्यूरिस्ट वीजा यूरिस्ट वीजा का काफी सारे लोगों को मिलता है पूरी दुनिया की जितने भी बड़ी कंट्री है यह कैली जिए स्ट्रॉं कंट्री जिसके कुरे डाले लगा लीजिए यह सेंटकन कंट्री यह कैली जिए ऐस्टेलिया और न्यूजिलेंड कोई भी घर अनलीजट काफी ढ़ने जितना वीजा सक्सेस है उस से यवजास च्छिए का है लेकिन हम USA में जो interview होता है उसी से डरते हैं किसी को हम face करने से डरते हैं जब तक आप किसी को face नहीं करेंगे तो आपको visa मिलेगा कैसे सबसे ये कह सकते हैं जो इतनी country है उनमें सबसे कम documentation है USA visa के लिए तो क्या documentation है कौन से documents चाहिएं इंटर्वी में क्या question पुछे जाते हैं उनको कैसे तयार किया जा सकता है और कितना खर्च आता है इस वीडियो में पूरा हम discuss करेंगे पूरा वीडियो देखते रही है नमबर वन जो condition होती है आपको USA का जो tourist visa है apply करना है तो खुद का आपका प्रोफाइल होना चाहिए है ना उस प्रोफाइल पर आप six months से अगर one year का काम करते हैं तो आपका प्रोफाइल बन सकता है आपके पास एक decent bank statement हो जिसमें frequently transaction है उसके साथ साथ आपके पास या तो आपका कोई business आपने registered किया है वह आपके पास हो जिससे आपको यह कहा लिजिए 50 to 70 thousand income आ रही हो और उसके साथ साथ या आपकी कोई भी job जो भी आप अगर job पे हैं तो well and good है अगर नहीं तो आप अपनी profile बिल्ड कर सकते हैं देखिए आपको जो खर्च करना है वह अपनी profile बिल्ड करने पर कीजिए किसी की guideline में अपनी profile बिल्ड करवाईए एक साल का समय दीजिए और आपका इतना पैसा salary को कैसे maintain दिखाना यह सब चीजिए आपको करना पड़ेगा और उसके बाद क्या होता है कि जो USA का tourist visa है उसके जो basic steps के लिए उनमें सबसे पहले है कि आपको उसके लिए form है DS-160 वो fill करना है DS-160 fill करना है आपने DS-160 fill कर दिया then क्या होगा आप अपना क्या करेंगे appointment book करेंगे appointment का जो book होगा उसमें आज का समय जो इंडिया में appointment है वो काफी time बाद की मिल रही है हो सकता है कि आज आप apply कर रहे हैं और appointment book कर रहे हैं और next year का appointment आपको मिले लेकिन इसके लिए आप हम जैसे लोगों का सहयोग ले सकते हैं जिस पे ज्यादा खर्च रही होता कम ही खर्च ह होगा है ना लेकिन आप को यह लगता है कि मैं तो मेरे को पहले वीजा मिलेगा उसके बाद ही मैं पैसे दूगा वहां पर आपको क्या होता है कि आप वहां पर 25,000 का 25,000 देते हैं जहां पर आपका खर्च 25,000 होना था लेकिन वहां पर आप खर्च कितना कर रही हैं 25,000 करते तो आप थोड़ा सा रिस्क लेना सीखिए आपको हो सकता है कि 60-65,000 का खर्च होगा लेकिन वहाँ पर आपके 25 लाग भी तो बच सकते हैं अजेंट के पास कुछ जादू की छड़ी नहीं है कि जिसको लगाएगा आपको वीजा मिल ही जाएगा आपको इंट्रिव्यू उसके डेटेल डाल डेना है डेटेल में आपका परस्णल डेटेल है आपका जोभ अडेटेल है आपका USA में क्या पलान है कब आप जाना चाहते हैं पूरा का पूरा डिटेल आपको DS-160 में फिल करना है उसके बाद आपको appointment book करना पहले उसके बाद fee pay करना है fee pay करने के बाद आपको appointment schedule करना है और आप कोशिस करिए कि आप appointment के लिए अगर आपको नहीं जल्दी मिल रहा तो या तो आप कोशिस कर सकते हैं अगर आपको इसकी trick पता है नहीं तो आप किसी का सायोग ले सकते हैं ले सकते हैं और अगर आपको appointment मिल गई तो दो appointment आपको मिलती हैं इसमें पहली जो appointment होगी वो biometric की होगी और कोशिश कीजिए कि जो आपकी biometric की जो detail है वो appointment है वो 2-3 दिन पहले की हो उसके बाद 2-3 दिन बाद के बाद आपकी interview की appointment हो अब जिस दिन आपका interview होता है उस दिन आपको कोई अलग से वहाँ पर जैसे dressing sense और ये चीज़ें कोई अलग से आपको ताम जहाम करके जाने की भी जूरुत नहीं है क्योंकि कुछ लोग जैसे अगर बंदा जा रहा है वो coat, pen, tie लगा के ऐसे मतलब दिखाए कि उसको over soak करेगा तो उससे आपको कुछ मिलने वाला नहीं है हो सकता है कि आपका visa भी decline हो सकता है और ना ही आपको इतना भी casual होके नहीं जाना है कि बिल्कुल ऐसे मतलब चले गए normally वो भी नहीं बिल्कुल medium आपको रहना है जैसे आप एक office में जाते हैं ऐसे ही आपको वहां पर जाना है अब जैसे वीजा officer आपसे question करता है उनका honestly जवाब देना है वीजा officer आपसे क्या question कर सकता है आप USA क्यों जाना चाहते हैं सबसे पहले उसके बाद आपका income monthly कितना है yearly कितना है आपका saving कितना है आपका itundry plan कितना क्या है आप कहां-कहां भूमना चाहते हैं कोई आपका USA में है के नहीं यह question सबसे ज़्यदा पूछ जाते कि अगर आपक आपको कभी भी नहीं कहना है कि मेरा USA कोई है बिल्कुल कोई नहीं है मैं तो बस घूमने जाना चाहता हूं और जो भी country है वो यहीं चाहते है कि उसका जो traveler है वो घूमकर वापिस आजाए आपको अपने जो document है जो आप DS-160 फिल करेंगे या जो भी आपके document है आपको उसमे यह document स्ताफित करने का प्रियास करना है कि मैं USA से वापिस पकाऊंगा क्योंकि मेरा जो country tie है वो बहुत मुद्बूत है country tie जितना आपका मद्बूत होगा वीजा मिनने के आपको उतना ही ज़्यादा chance होगा और आपके travel history के बारे में वो पूछ सकता है अगर आपको USA जाने क वेतना मलेशिया कंबोडिया सिंगापूर इन country का ट्रेवल कर क्या सकते हैं तो कुछ country का ट्रेवल आपके पास होगा तो आपके पास strong point होगा कि यह एक real traveler है और कोई प्रोब्लम नहीं है घूम कर वापिस आजाता है कोशिश करोगी रसिया चले जाओ रसिया से वापिस तो आपको मिल जाएगा कोई प्रोब्लम नहीं है लेकिन मिलेगा कब जब अप्लाई करेंगे तो आपको वीजा मिलने वाला नहीं है और देखिए आपको जो अगर कम पैसे में कम खर्च में वीजा चाहिए और USA आपको जाना है तो आप किसी भी एजेंट के साथ जो भी आ असपास है उसके बाद तो आप एक जो भी आपकी प्रोफाइल बीडिंग है प्रोफाइल को ठीक से मेंटेन करने के लिए जो चार्ज होगा वह आप उसको पे कर सकते हैं साथी साथ अगर अर्ली अपोइंटमेंट के लिए कुछ चार्ज होगा तो वह आप उसको पे कर सकत लेकिन आपको तो क्या करना है 25,000 नहीं देने है 25,000 देना है तो इस सोच से बाहर निकलिए वीजा मिलेगा और वीजा मिलना और ना मिलना किसी के हाथ में नहीं है वो आपके जो इंटर्वी में आपका प्रजेंटेशन है उसी के अधार पर मिलने वाला है आपके DS-160 में जो आप प्लाइग करवा सकते हैं और क्योंकि उससे क्या होगा कि वो आपका फिलाउट सही से होगा और आप हो सकता है उसी के रिसपोंस में आपको वीजा मिले तो यह स्टैप अगर आप अपनाएंगे तो USA का वीजा मिलेगा और USA के जो स्टैप मैंने आपको बताया कि पहले आप DS-160 फिल करेंगे उसके बाद फीज पे करेंगे अपोइंटमेंट बुक करेंगे और तैन आप क्या करेंगे इंट्रिव्यू देने जाएंगे तो यही स्टैप है USA का वीजा मिलना कोई बड़ी बात नहीं है और 2024 जून 2024 में USA में क्या हो रहा है टी 20 वर्लकप हो रहा है यह एक अच्छा स्ट्रोंग रीजन है कि आप यह कह सकती है मैं तो 2020 वर्लकप देखने के लिए जा रहा हूं तो आप जाए और वहां पर आपको जो करना है आना है आना है जाना है तो रहना है तो रही लेकिन आप यह स्ट्रोंग पॉइंट आपके पास वहां पर जाने का और इसमें अगर आप हमारी टेम का कोई भी सायोग जाते हैं तो दिये गए नंबर पर क्या कर सकते हैं मैसेज कर सकते हैं अपनी प्रोफाइल सेयर कर सकते हैं तो और अपना वीजा एपलाई कर सकते हैं थैंक यू